तो UP Global Investor Summit का आज आगाज हो रहा है। pm modi सुबह साढ़े दस बजे ग्लोबल investor summit की शुरुआत करेंगे। इस बार investor summit में 20 से ज्यादा देशों के 10,000 डेलीगेट शामिल होंगे। यूपी investor summit में 27 लाख करोड़ से ज्यादा निवेश का प्रस्ताव आया है, ऐसा यूपी सरकार का दावा है। 17,000 से ज्यादा एमओयू साइन हो चुके हैं। आज कई और एमओयू साइन हो सकते हैं और सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट प्रस्ताव पश्चिमी यूपी के लिए आया है। लगातार चार साल इसका आयोजन किया गया। 2018 से इसकी शुरुआत हुई थी और एक साल यानी कि 2020 और 21, दो सालों को छोड़ दें तो लगातार इसका आयोजन किया जा रहा है। 20 से ज्यादा देशों का निवेश इस investor summit में आने की उम्मीद है।
तो यूपी आज से अपना investor summit शुरू कर रहा है, ग्लोबल investor summit, जिसमें 27 लाख करोड़ के एमओयू हो रहे हैं और इनफैक्ट हो चुके हैं। और प्रधानमंत्री मोदी से लेकर amit shah, राजनाथ सिंह और देश के तमाम बड़े जो दिग्गज नेता हैं, दिग्गज जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं वो होंगे और देश और दुनिया के सभी बड़े इन्वेस्टर होंगे। खास करके देश के सभी बड़े, जिसमें कि अडानी को अगर छोड़ दें तो आ, mukesh ambani हैं, आनंद महिंद्रा हैं, इसके अलावा कुमार मंगलम बिरला हैं, साथ साथ tata संस के चंद्रशेखरन हैं और सैकड़ों ऐसे इन्वेस्टर हैं जो कि आज इस ग्लोबल investor summit में हिस्सा ले रहे हैं। हम आपको पहले इसकी तैयारियों को दिखा दें। उत्तर प्रदेश इस वक्त डिजिटल ग्रोथ में सबसे आगे माना जा रहा है। सबसे ज्यादा एमएसएमई यानी कि जो जो छोटे उद्योग हैं, लघु उद्योग हैं, वो हैं लार्जेस्ट जो मिल्क प्रोड्यूसर है उत्तर उत्तर प्रदेश इस वक्त बना हुआ है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो सबसे बड़े डेटा सेंटर की शुरुआत यहाँ हुई है। सत्ताईस लाख करोड़ का एमओयू मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पहले ही दावा किया था कि इस बार सबसे ज्यादा एमओयू होंगे और सबसे ज्यादा जो इन्वेस्टमेंट है वो आने वाले समय में जमीन पर उतरेगा। प्रधानमंत्री पर सबकी निगाहें हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश को देश का ग्रोथ इंजन कहा जाता है और क्या ये ग्रोथ इंजन सचमुच उत्तर प्रदेश में बदलाव लाएगा? अखिलेश यादव ने इसकी आलोचना की है और कहा है कि इस investor summit का कोई फायदा नहीं क्योंकि यहां पर इन्वेस्टमेंट नहीं है। दूसरी तरफ देश दुनिया के जो जो इन्वेस्टर हैं, देश देश दुनिया के जो उद्योगपति हैं, वो आज यहां शिरकत कर रहे हैं। तीन दिनों तक ये एक मैराथन बैठक होगी, अलग अलग सेशंस हैं जिसमें आ, कहते हैं ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशंस होंगे, तमाम जो देश के चुनिंदा विभागों के मंत्री हैं वो होंगे और साथ साथ इन्वेस्टर होंगे। अब देखना यह है कि क्या 27 लाख करोड़ का ये एमओयू, ये इन्वेस्टमेंट का प्रपोजल जमीन पर उतरता है या फिर आ, नहीं। नीरज कुमार के साथ कुमार अभिषेक, lucknow, aaj tak.
तो ग्लोबल investor summit को लेकर यूपी सरकार उत्साहित है। कुछ दिन पहले aaj tak से खास बातचीत में cm yogi ने investor summit के सवाल पर क्या जवाब दिया था, सुनिए।
UP global investors summit अभी आप करने जा रहे हैं, सत्रह लाख करोड़ का आपने एक टारगेट रखा है। ये बहुत बड़ा टारगेट है क्योंकि आपकी पूरी यूपी की अर्थव्यवस्था साढ़े अठारह लाख करोड़ के आसपास की है और सत्रह लाख करोड़ लगभग उतना ही आप यहां निवेश लाना चाहते हैं। अब कोई उद्योगपति आज आपसे ये पूछे कि मैं उत्तर प्रदेश में क्यों पैसा लगाऊं, मैं महाराष्ट्र में क्यों ना लगाऊं, पश्चिम बंगाल में क्यों ना लगाऊं, राजस्थान में क्यों ना लगाऊं, पंजाब में क्यों ना लगाऊं, तो उसे आप कैसे कन्विंस करेंगे?
देखिए, उत्तर प्रदेश की कुल जो जीडीपी है आज के दिन पर वह 23 लाख करोड़ से ऊपर की है और पिछले छह वर्ष में ये लगभग दुगनी हुई है। हमने जब सत्ता संभाली थी, उत्तर प्रदेश की जो जीडीपी थी वह लगभग 12 लाख करोड़ रुपए की थी, आज वह 23 लाख करोड़ को क्रॉस कर रही है। और जितने की उत्तर प्रदेश की जीडीपी होगी उससे ज्यादा का निवेश हम यूपी के अंदर करवाएंगे ग्लोबल investor summit के माध्यम से।